हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस चैनल में super fast study and experiment पर। दोस्तों इस वीडियो में हम FRL के बारे में बात करेंगे। जी हाँ, filter regulator lubricator, यानी एक ऐसा इक्विपमेंट जो एयर को फिल्टर भी करता है, रेगुलेट भी करता है, प्लस ल्यूब्रिकेट भी करता है। तो ये इक्विपमेंट जो दिख रहा है ये आपका FRL है। ये इसमें प्रेशर गेज लगा हुआ है, आप देख सकते हैं। और ये जो लेफ्ट साइड में होस पाइप आया है वो इसका इनलेट है। और यहाँ पर ये डायल गेज में प्रेशर जो दिखा रहा है वो इसका ये रेगुलेटर है। यहाँ पर से रेगुलेट करते हैं, इसको टाइट किया जाता है तो प्रेशर बढ़ता है। मान लीजिए आपका कंप्रेसर 10 केजी प्रेशर बना रहा है, लेकिन हमको जो आगे मशीन में चाहिए, जो इक्विपमेंट में चाहिए, हमको 4 केजी प्रेशर चाहिए, तो हम इसको रेगुलेट यहाँ से टाइट और लूज करके रेगुलेट करेंगे 4 केजी प्रेशर। पहला चैम्बर मॉइस्चर का है जो लेफ्ट हैंड साइड में है। राइट हैंड साइड वाला चैम्बर जो है ये आ, आपका ऑयल का है। जो लेफ्ट हैंड साइड वाला चैम्बर है, पहला चैम्बर, उसमें फिल्टर भी लगा होता है, जिससे होता ये है, और ये आपका फाइनल आउटपुट है। तो अब FRL काम कैसे करता है? सबसे पहले तो आपका एयर जो है वो कंप्रेसर या फिर रिसीवर टैंक से डायरेक्ट इनलेट होता है। यहाँ से यहाँ से एयर इनलेट होता है जो कि हाई प्रेशर रहता है। मान लीजिए 10 केजी प्रेशर है, हमको जितना प्रेशर चाहिए आउटलेट में वो हम इस रेगुलेटर से यहाँ पर रेगुलेट करते हैं और वो प्रेशर यहाँ पर इस डायल गेज में दिखाता है। जो डायल गेज यहाँ है वो प्रेशर दिखाता है जो प्रेशर हमको आउटलेट में चाहिए। अब हमारा एयर ये पहले चैम्बर में फिल्टर लगा होता है, वहां पर से जो डस्ट पार्टिकल है वो रिमूव हो जाता है, प्लस जो मॉइस्चर है वो इस चैम्बर में नीचे में कलेक्ट हो जाता है। यानी कि जो एयर में मॉइस्चर रहता है कुछ परसेंट, वो मॉइस्चर कलेक्ट हो जाता है। और ये नीचे में ड्रेन प्लग वॉल्व है, इस वॉल्व को मैनुअली ऑपरेट करने से जो उसमें कलेक्ट मॉइस्चर है, पानी है, वो यहाँ से ड्रेन हो जाता है। अब जो एयर जो है आपका फिल्टर हो चुका है, यानी कि साफ है, जिसमें डस्ट नहीं है, प्लस मॉइस्चर भी नहीं है, वो ड्राई एयर जाता है सेकंड चेंबर में। ये देखिए यहाँ से ऐसे मॉइस्चर को बीच बीच में ड्रेन किया जाता है, ऐसे इसको प्रेस करते मैनुअली, मैनुअली प्रेस करने से जो भी इसके अंदर का जो मॉइस्चर है वो रिमूव हो जाता है और फिर आगे जो एयर है वो ड्राई एयर जाता है। सेकंड चेंबर में आपका ऑयल भरा रहता है, जो second chamber right hand side में है, ये वाला चैम्बर। इस चैम्बर से एयर जो है, जो फिल्टर हो चुका है, वो एयर यहां पर से पास होता है और ऑयल अपने साथ लेकर के, यानी कि एयर, एयर के साथ ल्यूब्रिकेंट उसमें कुछ परसेंट में ऑयल मिक्स होते हैं और फिर वो आउटलेट से यहाँ पर से डिस्चार्ज हो जाते हैं और उस इक्विपमेंट में चले जाते हैं जिस इक्विपमेंट में हमको एयर की जरूरत है। इसका सबसे बड़ा एडवांटेज ये होता है कि जो मशीन, जिस मशीन में हम एयर यूज कर रहे हैं, जिस इक्विपमेंट में यूज कर रहे हैं, उसमें कोरोजन, इरोजन, रस्ट जैसे प्रॉब्लम नहीं आते हैं क्योंकि उसमें मॉइस्चर नहीं जा रहा है, प्लस LUBRICATOR, ल्यूब्रिकेंट इसके साथ में जा रहा है तो उसकी जो वर्किंग है वो स्मूथ हो जाती है। I hope दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर एक परसेंट भी वीडियो हेल्पफुल है आपके लिए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब।